हाय एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज हम बनाएँगे मसालेदार Gujarati Cholafali, जो सिर्फ कुछ ही मिनटों में तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करें। इसके लिए हम यहाँ पे आधा कप पानी और एक टीस्पून नमक डाल के उसे उबाल लेंगे। पानी को उबल जाए उसके बाद गैस बंद कर लेंगे और यहाँ पे एक कप बेसन लेंगे और आधा कप उड़द का आटा लेंगे, उड़द दाल का। दोनों को छान के लेना है ताकि कोई गुठलियाँ ना हो और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए सब अच्छे से मिक्स कर लीजिए ये दोनों आटों को। उसके बाद हमने जो पानी गर्म किया था उसे थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और एक मीडियम सख्त आटा लगाना है। मैं यहाँ पे आधा कप पानी इस्तेमाल कर रही हूँ, पर कई बार दोनों आटे की क्वालिटी पे डिपेंड करता है। कभी थोड़ा ज़्यादा पानी लग सकता है, एक दो चम्मच, कभी एक दो चम्मच कम पानी में भी हो जा, हो जाएगा आटा तैयार। तो आप इस हिसाब से थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालिए ताकि आपका आटा एकदम परफेक्ट बने। तो अच्छे से गूंद लीजिए और हमें ये कंसिस्टेंसी का आटा चाहिए। एक बार ये अच्छे से गूंद ले, उसके बाद हम जो आ, कूटने के लिए इस्तेमाल करते हैं कूटनी, उससे हमें इस आटे को एक मिनट तक कूट लेना है ताकि हमें ज़्यादा उसे गूंदना ना पड़े। तो इस तरीके से इसे मार के या पंच करके कूट लेंगे करीबन एक मिनट। और एक मिनट कूटने के बाद एक बार हाथ से इसे चिकना कर लेंगे। इसके बाद ये हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे देखिए एकदम स्मूथ हो चुका है। मैंने एक बार इसे गूंद लिया था। अब हम यहाँ पे नींबू से थोड़ी छोटी साइज़ की लोइयाँ तैयार कर लेंगे इस आटे की। तो सारी लोइयाँ तैयार कर लीजिए। ये चोड़ाफड़ी की एक स्पेशल चटनी भी होती है जो बहुत ही स्वादिष्ट होती है। उसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसको लिख दूँगी, तो उसे भी एक बार ट्राई करना। उसके साथ चोड़ाफड़ी का मज़ा कुछ ज़्यादा ही आता है। तो देखिए मैं सारी लोइयाँ तैयार कर रही हूँ। ये हमारी रेसिपी की एक खासियत ये भी है कि ये ज़्यादा मेहनत नहीं लगती इस रेसिपी को बनाने में। और मैंने यहाँ पे ना तो कोई पापड़ खार ना तो कोई सोडा का इस्तेमाल किया है और फिर भी उसके बिना भी हमारी चौड़ाफड़ी एकदम फूली फूली और क्रिस्पी बनेगी। हमें इस लोइयों को हमेशा ढक के रखना है। तो अब मैं यहाँ पे एक लोई लूँगी जिसे मैं सूखे आटे में थोड़ा लगा के सूखा आटा इसे बेल लूँगी। हमें एकदम पतली रोटी बेलनी है और बीच में जब जब ज़रूरत पड़े आप सूखा आटा मतलब मैदे का आटा लगा सकते हैं। इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखिए कि ये रोटी आ, सारी तरफ से एकदम थिन होनी चाहिए, पतली होनी चाहिए। कहीं मोटी कहीं पतली ऐसे नहीं चलेगा, वरना आपकी चौड़ाफड़ी अच्छी नहीं बनेगी। तो इस तरीके से हमें इसे पतला बेल लेना है।
और बेलने के बाद और एक ख़ास चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें इसे ढक के रखना है। देखिए, इस तरीके से कॉटन क्लॉथ में ढक के रखेंगे ताकि ये सूख ना जाए। सूख जाएगी तो आपकी Cholafali अच्छी नहीं बनेगी। तो बेलने के बाद आपको इसे कपड़े में ढक के ही रखना है। तो देखिए, इस तरीके से मैं सारी Cholafali बना लूँगी। अब हम यहाँ पे एक शीट लेंगे Cholafali की और उसे इस तरीके से काट लेंगे। देखिए मैं किस तरीके से काट रही हूँ। ऊपर थोड़ी जगह छोड़ रहे हैं हम और नीचे भी थोड़ी जगह छोड़ रहे हैं ताकि इसे तलने में आसानी हो। आप चाहें उतना थिक या थिन इसकी स्टिक्स या इस तरीके से काट सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सारी Cholafali को कट कर लेंगे। देखिए ऊपर थोड़ी जगह मैंने छोड़ी, थोड़ी नीचे छोड़ी, पूरा कट नहीं करना है हमें। अभी तलने से पहले हमें तेल एकदम गर्म चाहिए और तलते समय हम तेल को मीडियम हीट पे कर देंगे। और जैसे ही Cholafali डालेंगे आप देखेंगे कि ये फूल चुकी है, इसको तुरंत पलट देंगे। हमें इसे दो बार पलटना होगा, उलट पलट करते रहना है और ये सिर्फ आधे मिनट में ही तैयार हो जाएगी। तो इससे ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है। देखिए मैंने एक दो बार उलट पलट किया और फिर हम इसे निकाल लेंगे। इसका कलर भी हमें बहुत डार्क नहीं करना है। देखिए अब हम निकाल लेंगे और निकालने के बाद तुरंत ही हम इस पर लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक डालेंगे ताकि ये थोड़ा चटपटा लगे और ये गर्म होगा तभी सारा उसको एब्जॉर्ब कर ले। इसीलिए इसी तरीके से हम सारी Cholafali तल लेंगे। ये Cholafali खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और जब चटनी के साथ आप खाएंगे तो और भी ज़्यादा मज़ेदार लगेगी। इसे आप ऐसे भी नाश्ते में खा सकते हैं। ये Cholafali को आप ठंडा करने के बाद पंद्रह दिन तक एयर टाइट कंटेनर में भी स्टोर कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से सारी Cholafali बना ली है मैंने। वापस वही लाल मिर्च और नमक छिड़क देंगे। तो लीजिए हमारी स्वादिष्ट Cholafali बनके तैयार है। इसका मज़ा आप शाम की चाय के साथ या तो फिर इसकी चटनी के साथ ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये Gujarati Cholafali की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली रेसिपी में।